आज के वीडियो में मैं आपको 906 की factor tree बनाना सिखाऊँगा। factor tree बनाने से पहले आपको पता होना ज़रूरी है कि प्राइम नंबर क्या होते हैं। वह नंबर जो वन से डिवाइड हो या फिर खुद अपने आप से डिवाइड हो, क्या कहलाते हैं? प्राइम नंबर्स कहलाते हैं। एग्जाम्पल के लिए two, three, five, seven and so on, ये कुछ आपके प्राइम नंबर्स हुए। इसके बाद इसमें आपको टेबल्स आना ज़रूरी है। फिर जिस तरह से ट्री की ब्रांचेस होती हैं उसी तरह मैंने 906 की दो ब्रांचेस बनाई। लेफ्ट साइड में आपको हमेशा प्राइम नंबर मिलेगा, राइट साइड में अगर आपका प्राइम नंबर आ जाए तो वहीं पे इसकी factor tree क्लोज हो जाएगी। Two into four hundred fifty three nine hundred six हुआ। राइट साइड अभी आपका प्राइम नंबर नहीं आया तो factor tree और आगे बढ़ेगी। Three into one fifty one four hundred fifty three हुआ। राइट साइड में आपका वन फिफ्टी वन है जो कि एक प्राइम नंबर है। इसका मतलब है कि आपकी factor tree यहीं पे क्लोज हो गई। अब आपको चेक करना है कि आपकी factor tree सही है या गलत है। इसके लिए आपको लेफ़्ट टू राइट चलना होगा। लेफ़्ट टू राइट चलते टाइम आपको सभी के सभी नंबर प्राइम नंबर ही मिलेंगे। फिर इन प्राइम नंबर्स को आपस में मल्टीप्लाई किया जाता है। मल्टीप्लाई करने के बाद इसका रिजल्ट हमेशा वही होगा जिसकी आपको factor tree बनानी थी। Two into three into one fifty one nine hundred six हुआ। इसका मतलब है कि आपकी factor tree एकदम सही है and two three one fifty one nine hundred six के प्राइम फैक्टर्स भी होंगे। और अगर आपको नाइन हंड्रेड सिक्स की factor tree का ये वीडियो अच्छे से समझ में आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।